दोस्तों, the marvels का ट्रेलर आ चुका है यूट्यूब पर। इससे पहले इसका टीजर आया था और अब ट्रेलर। लेकिन आप और मैं सभी लोग जानते हैं कि मार्वल्स की एक मूवी दूसरी मूवी से जुड़ी हुई होती है। इससे पहले कमाला खान की मिस marvals आई थी और उससे पहले वांडा विजन आई थी, जिसमें मोनिका को पावर्स मिली थी उस हेक्स के अंदर जाने से, और कमाला खान को उस कंगन से पावर मिलती है। captain Marvel को वो कार्नो इंजन या लाइट इंजन के ब्लास्ट से पावर मिली थी। तो तीनों लगभग पावर तो सभी के पास लाइट की ही है। और अब इस ट्रेलर को देखकर लगता है कि ये जो रोनन के रिश्तेदार जैसे लग रहे हैं लोग, इसने कमाला खान के कंगन जैसा ही इसके पास एक कंगन है, तो इसकी पावर captain Marvel की इन दोनों से रिप्लेस कर दी है। अब ये होगा ये कि इन दो तीनों में से जो भी अपनी पावर यूज़ करेगा एक दूसरे के साथ रिप्लेस हो जाएगा। अब इस ट्रेलर को देखकर तो मूवी काफ़ी अच्छी ही लग रही है, क्योंकि इसमें बिल्कुल बिल्कुल भी पता नहीं चलता कि कौन कहाँ से चल रहा है। ऊपर से इसमें निक फ्यूरी होने वाले हैं, जो कि captain Marvel के साथ हमेशा ही होते ही हैं। लेकिन एक बात समझ में नहीं आई कि वो जब ट्रेलर स्टार्ट होता है तो वह औरत कहती है कि captain Marvel मौत की देवी। हो सकता है कि I know captain Marvel ने किसी ग्रह को बचाने के लिए उसकी खानदान या फिर उसके पूरे ग्रह को ही नष्ट कर दिया हो, या फिर उससे कुछ गलती हुई हो तो उसका बदला लेने के लिए वो वापस आई थी। और देखने पर यह ऐसा लग रहा है कि रोनन, जो कि गार्डियंस ऑफ गैलेक्सी मूवी में मर चुका है, उसके जैसे ही यह लोग लग रहे हैं। तो I know कि यह वहीं से आए होंगे। इससे पहले मार्वल की बहुत सारी मूवी आई थी, लेकिन सभी से बहुत होप थी कि यह मूवी कुछ अच्छी बनेगी, लेकिन सभी मूवी ने शायद उम्मीदों पर पानी ही फेर दिया। लेकिन इस मूवी को देखकर वापस से लग रहा है इसका ट्रेलर देख के कि नई मूवी अच्छी ही बनने वाली है। वैसे भी captain Marvel काफ़ी ओवर पावर कैरेक्टर दिखाया गया था फर्स्ट मूवी में। इसकी सोलो मूवी पिछली बार पिट गई थी, लेकिन हो सकता है कि यह मूवी चल जाए, क्योंकि यह captain Marvel की सेकंड सोलो मूवी होने वाली है। तो ज़्यादा फोकस तो कैरल डैनवर्स के ऊपर ही होगा, लेकिन फिर भी कमाला खान और मोनिका को साथ में लिया है तो इनसे भी कुछ ना कुछ काम करवाएंगे। आपको पता ही है मार्वल सभी सुपर हीरो को एक साथ करके किसी बिग एंटिटी से या थ्रेट से लड़वाता है, तो उसमें भी यही होने वाला है कि इसके जो विलन होने वाले हैं उससे तीनों मिलकर लड़ेंगे। उसके साथ ये निक फ्यूरी की बिल्ली भी दिख जाती है। काफ़ी ट्रेलर को देखने पर काफ़ी एक्सपेक्टिंग लगता है कि मूवी अच्छी आएगी, लेकिन पता नहीं अब क्या ही होने वाला है इस मूवी के साथ। और अगर आप भी हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और हमारे वीडियो को शेयर करें, ताकि हमारे पास मोटिवेशन आती रहे और हम आगे भी वीडियो बनाते रहें।